चांद को यूं तो हम धरती का नेचुरल सैटेलाइट भी कहते हैं, किंतु इसकी रहस्यमयी खूबसूरती ने हमें हमेशा से ही अपनी तरफ आकर्षित किया है। इसने धरती पर जीवन को उत्पन्न होते एवं धरती पर जीवन को फलते फूलते हुए देखा है। हमारी हर चीज की जानने की जिज्ञासा ने हमें नाइनटीन सिक्सटी नाइन में चांद के सतह पर पहुंचा दिया। हमने इसके कई रहस्यों को उजागर भी किया, किंतु आज भी इसके कई रहस्य बने हुए हैं। अपोलो यान द्वारा लाए गए कुछ नमूनों से हमारे वैज्ञानिकों ने यह पता लगाया कि चांद के सतह पर helium 3 की मात्रा काफी ज्यादा है एवं उन्होंने इसकी कुल कीमत का आकलन सौ ट्रिलियन डॉलर किया। मैं हूं पंकज और आज हम बात करेंगे helium 3 के बारे में एवं जानेंगे किस प्रकार यह हमारी भविष्य का ईंधन भी बन सकता है। चाइना ने पिछले दिनों चांद पर अपना चैंग फोर नामक रोवर उतारा। कई रिसर्चर्स ने यह दावा किया है कि इसका मकसद चांद पर helium 3 के भंडार का पता लगाना है, जिससे चीन इस पर आने वाले समय पर खनन कर सके। किंतु सबसे बड़ा प्रश्न यह उठता है कि हमारे पास कोल, पेट्रोलियम एवं न्यूक्लियर पावर प्लांट में इस्तेमाल होने वाले यूरेनियम होने के बावजूद भी हम इतना पैसा helium 3 पर क्यों खर्चा कर रहे हैं। इसका आसान सा उत्तर है, जिस प्रकार हम कोल एवं पेट्रोलियम का उपयोग कर रहे हैं उससे कोल दो हज़ार अट्ठासी एवं हमारी पेट्रोलियम रिजर्व्स दो हज़ार बावन तक धरती से खत्म हो जाएंगी एवं nuclear fusion करने वाले यूरेनियम की मौजूदगी उतनी नहीं है कि आने वाले समय तक ऊर्जा दे सके। यूरेनियम न्यूक्लियर रिएक्शन के समय रेडियो एक्टिव वेस्ट बनाता है, जो किसी भी जीव के लिए हानिकारक है। आज भी हम इन वेस्ट्स को समुद्र के नीचे एवं radio active waste management plant में रखते हैं। अगर किसी प्राकृतिक आपदा के कारण यह रेडियो एक्टिव वेस्ट लीक हो गई तो पृथ्वी के जीवों पर भारी आपदा आ जाएगी। दूसरी तरफ helium 3 कोई भी रेडियो एक्टिव वेस्ट नहीं बनाता। Helium 3 nuclear fusion करता है, जिसमें दो या दो से ज़्यादा न्यूक्लियाई आपस में जुड़कर एक हैवी एलिमेंट का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रिया में Large amount में ऊर्जा बाहर निकलती है। आप इसके ऊर्जा का अनुमान इस प्रकार लगा सकते हैं कि केवल तीन ग्राम हीलियम या फिर वन मोल ऑफ हीलियम से हमें प्रत्येक घंटे चार सौ तिरानवे मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा प्राप्त होगी। यह विश्व में ऊर्जा की कमी को पूरे तरीके से समाप्त कर सकता है। हमें कई शताब्दी तक कोई और ईंधन पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। यह वातावरण में भी कोई पोल्यूशन नहीं फैलाता। यह भी कारण है कि वैज्ञानिक helium 3 की ओर क्यों बढ़ रहे हैं। Helium 3 हीलियम का नॉन रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, जिसके पास दो प्रोटॉन्स एवं एक न्यूट्रॉन होता है।
इसके होने का दावा नाइनटीन थर्टी फोर में न्यूक्लियर फिजिसिस्ट मार्क ओलिफेंट ने लगाया था, जब वह कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के कैवेंडिश लेबोरेटरी में शोध कर रहे थे। पृथ्वी पर यह हमें न्यूक्लियर वारहेड में इस्तेमाल होने वाले ट्रिटियम के डिके होने से मिलता है। हम helium 3 का इस्तेमाल कर न्यूट्रॉन डिटेक्शन इंस्ट्रूमेंट भी बना सकते हैं। Helium 3 से बने हुए रेफ्रिजरेटर्स ज़ीरो पॉइंट टू से ज़ीरो पॉइंट थ्री केल्विन तापमान तक पहुंच सकते हैं। अगर आप इसके बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। परंतु helium 3 का सबसे बड़ा उपयोग आज ऊर्जा के तौर पर माना जा रहा है। तो चांद एवं टेरेस्ट्रियल ऑब्जेक्ट पर ही क्यों helium 3 का भरमार है, पृथ्वी पर क्यों नहीं? इन सबका कारण सूर्य है। सूर्य से निकलने वाली सोलर विंड्स में चार्ज पार्टिकल का भरमार होता है, क्योंकि चांद के पास उसका कोई एटमॉस्फेयर एवं मैग्नेटिक फील्ड वीक है, वह इन चार्ज पार्टिकल का अवरोध नहीं कर पाता। चांद पर इसी प्रक्रिया से अरबों सालों में helium 3 की इतनी मात्रा जमा हुई है, क्योंकि पृथ्वी के पास उसका अपना मैग्नेटिक फील्ड है, वह इन चार्ज पार्टिकल को डिफ्लेक्ट कर देती है, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत प्राकृतिक घटना को जन्म देता है, जिसे हम नॉर्दर्न लाइट के नाम से जानते हैं। यह हमें पृथ्वी के दोनों ध्रुवों पर नजर आती है, परंतु हम मनुष्यों के पास वह तकनीक नहीं है जिससे हम nuclear fusion करने वाले न्यूक्लियर रिएक्टर बना सकें, क्योंकि nuclear fusion के लिए सौ मिलियन केल्विन तापमान की आवश्यकता पड़ती है, जो कि सूर्य के कोर के तापमान से छह गुना ज़्यादा है। किंतु हमारे वैज्ञानिक अभी इस पर शोध कर रहे हैं। एम I T एवं चाइना ने कई हद तक nuclear fusion रिएक्टर बनाने में सफलता हासिल कर ली है, चाहे वह प्रिंसटन यूनिवर्सिटी का टोकोमास फ्यूजन रिएक्टर हो, एम I T का एलोकेटर, जापान का एल एच डी या फिर चाइना का सेंगवान टू। इन सभी ने न्यूक्लियर रिएक्टर बनाने का दावा किया है। एक और प्रकार का फ्यूजन रिएक्शन होता है जिसे हम कोल्ड फ्यूजन के नाम से जानते हैं। यह रूम तापमान पर ही फ्यूज करता है। अगर आप इसके विषय में जानना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए बात करें भारत किस प्रकार चांद पर खनन करने वाला है। इसरो के चेयरमैन ने एक इंटरव्यू में यह कहा कि वह दो हज़ार तीस तक चांद पर खनन करने के लिए रोवर भेजेंगे। भारत कुछ दिनों के बाद ही chandrayaan 2 लॉन्च करने वाला है, जो चंद्रमा के डार्क साइड में helium 3 के भंडार की खोज करेगा। वह चंद्रमा की सटीक मैपिंग भी करेगा ताकि भारत के पास संपूर्ण जानकारी हो, जिससे वह चांद पर अपना रोवर आने वाले समय में खनन के लिए भेज सके। इसरो की बढ़ती दबदबा एवं इसकी सफलता को देखकर यही लगता है कि हम दो हज़ार तीस से पहले ही चांद पर खनन करने लगेंगे।
चाइना, अमेरिका, रूस एवं यूरोपियन यूनियन भी चांद पर खनन करने के लिए कमर कस चुके हैं, क्योंकि आने वाले समय में जिसके पास चांद का खजाना होगा उसी का विश्व पर आने वाली शताब्दी में दबदबा रहेगा। अगर हम यह करने में सफल रहे तो यह मानव इतिहास के लिए स्पेस में सबसे बड़ी सफलता होगी। आशा करता हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक करें। मैं इतिहास एवं साइंस से जुड़े फैक्ट्स आपके लिए लाता रहता हूँ।